कॉंग्रिस विधायक वा पुर्व मंत्री जैवर्धन सिंग ने प्रदेश में खाद की किल्लत को लेकर सीधे तौर पर बीजेपी सरकार को जिम्मिदार ठहराया विधायक जैवर्धन ने कहा कि भाजपा की दलाल, खाद और यूरिया की काला बासारी करने में लगे कोई हैं वही पंचायत चुनावों पर सवाल खड़े करते हुए जैवर्धन ने कहा कि पंचायत चुनाव को लेकर सरकार का अध्यादेश उस सही नहीं था विधायक जैवर्धन सिंग ने कहा कि अगर सरकार पंचायत चुनाव को लेकर समवेधन शील है तो सरकार अध्यादेश क्यों नहीं वापस लेती इस साल हमने देखा कि जब खिसानों की डिमांड थी डियेपी और खाद के लिए इस पूरे सीजन में खाद की भी और डियेपी की भी बहुत कमी मैसूस हुई और इसमें मैंने शिकायत भी की थी क्लेटर गुना से जिसमें हमने ये मांग रखी थी और ये हमने प्रमांड सहित सबूत दिये थे जिसमें की भाजपा के दलाल खाद के और डियेपी के काला बजारी कर रहे थे उसके बाद कुछ दिन पहले जीतू पटवाजी ने पस्तरी पूछा था जिसमें सरकार ने स्विकार किया है कि लक्ष यूरिया का था 20 लाग मेट्रिक तन लेकिन प्राप्त हुआ 11 लाग मेट्रिक तन डियेपी का लक्ष था 8 लाग मेट्रिक तन प्राप्त हुआ 5 लाग 40 लाग मेट्रिक तन जिससे की सपष्च होता है कि जितना लक्ष था जितनी डिमांड थी खाद यूरिया डियेपी की उतनी प्राप्ति नहीं हो पाए साथ साथ मैंने जैसा मैंने कहा कि मैंने प्रमान सहित कुछ पत्र बेज़े जिला क्लेक्टर गुलवा को जिसमें कि भाजपा के दलाल वहाँ पर काला बजारी कर रहे थे लेकिन उन पर विज़े कुछ कारवाई नहीं हुई है तो यह उसमें मूल प्रस्टर था देखिए मैं कुना कह रहा हूं कोविड अलग बाद से लेकिन कम से कम जो यह बास सदन में कह रहे हैं कि नहीं हम चुन अगर चुनाओ नहीं हो रहा होता तो आदेश पहुच जाते क्योंकि आखिर पंचाय चुनाओ कराना एक स्टेट सब्जेक्ट है राजिक आदेकार है कि वो चुनाओ कैसे कराएंगे कब कराएंगे और अगर एक बड़े वर को आरक्षर नहीं मिल रहा है तो मैं मानता हूं भाजपा सरकार की जिम्बदारी है कि जो उन्होंने गलत अध्यादेश पारित किया था सबसे पहले जो बात कमना जी ने कल गही कि वो अध्यादेश वापिस लिया जाएं ताकि रोटेशन संभव हो और साथ में जब तक ओबी सी आरक्षर नहीं होगा सबस्कार नहीं होने हुआ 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 है